Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about a movie called Radhe Shyam. एक ऐसे फार्मासिस्ट जिन्हें पास्ट और फ्यूचर बिल्कुल साफ दिखाई देता था। इस मूवी की मेरे पास काफी टाइम से डिमांड आ रही थी, बस इंतजार था तो सिर्फ 1080 प्रिंट के मिलने का, और finally today I got it. So now without wasting time चलिए आते हैं शानदार कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत ईयर 1976 से होती है और यहाँ पर हम परमहंस नाम के गुरुजी से मिलते हैं। हालांकि ये देख तो नहीं सकते थे, मगर इन्हें हाथ पढ़ना काफी अच्छी तरीके से आता था, जिन्हें कि हम पामिस्ट कहते हैं। बड़े बड़े लोग जिनमें नेता, मिनिस्टर्स और व्यापारी भी शामिल थे, वो हर कोई अपना हाथ दिखवाने के लिए इनके पास आया करते थे ताकि ये पता कर सके कि फ्यूचर में इनके साथ क्या होने वाला है। इनकी खास बात ये थी कि वो देख नहीं सकते थे, मगर किसी का भी हाथ छूकर बता सकते थे कि इसका फ्यूचर क्या हो सकता है। एक दिन कुछ खगोल वैज्ञानिक इनके पास आते हैं और कहते हैं कि हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे बढ़िया डेट्स कौन सी रहेगी। हालांकि यहाँ पर पहुंचे हुए लोगों में से दो अलग-अलग माइंडसेट के लोग थे, जहाँ पर एक जना ज्योतिष विद्या में मानता था, वहीं दूसरा जना सिर्फ साइंस में माना करता था। मगर परमहंसा का यह कहना था कि जो भी हम करते हैं ये 99.9% साइंस ही है और इसी के बेसिस पर हम आपको आपका पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर बता सकते हैं। और जब वो दूसरा शख्स अपना हाथ परमहंसा को देता है तो वो बस छूकर सब कुछ सच सच उन्हें बता देते हैं। इस बात से तो वो बिल्कुल हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि आप तो इतने बड़े ज्ञानी हैं, मान लीजिए कि आपके बाद में भी कोई है ऐसा शख्स जो इतना काबिल और इतना होनहार हो। तब वहां पर परमहंसा बताते हैं सबसे बेहतरीन शिष्य के बारे में, जिसका नाम था द ग्रेट विक्रमादित्य, जो कि इस वक्त इंदिरा गांधी जी के पास आया था उनका हाथ देखने के लिए। उनके हाथ को काफी गहराई से देखने के बाद में उसे उनका फ्यूचर दिखाई देने लगता है, जिसके बाद वो उन्हें बताता है कि आप इस देश में इमरजेंसी लाएंगी। वेल, ये सुनकर इंदिरा गांधी को काफी गुस्सा आता है कि वो ऐसा आखिर क्यों करेगी, मगर जो सच था उसने वही बताया। और अब आदित्य ने इंडिया को छोड़ दिया था और वो देश दुनिया में अलग-अलग जगह पर घूम रहा था। वो अपने काम में इतना माहिर था कि हर कोई उसे पामिस्ट्री का आइंस्टाइन बुलाते थे। इट मीन्स अगर उसने किसी का भी हाथ देखकर फ्यूचर बता दिया तो इसका मतलब डेफिनेटली वो वैसा ही होगा। मगर इसी बीच आदित्य की एक और पर्सनालिटी भी थी, जो कि थी लड़कियों से फ्लर्ट करना, और लड़कियां भी कहीं ना कहीं उसे देखते उसके प्यार में पागल हो जाया करती थी। और ऐसे ही एक दिन एक लड़की उसे प्रपोज करती है, मगर आदित्य गाड़ी रोक कर उसे कहता है कि मेरे हाथ में लव लाइन नहीं है, मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकता, और ये कहकर वो वहां से निकल जाता है। वहीं अगले सीन में हमें दिखाई पड़ती है इस कहानी की लीड एक्ट्रेस यानी कि प्रेरणा, जो कि पेशे से डॉक्टर है मगर एक खुले दिल की इंसान है। उसे एडवेंचर बहुत पसंद होता है। तभी हम देखते हैं कि वहां पर कुछ लड़के उसे घूर रहे होते हैं और तभी प्रेरणा जानबूझकर अपना मफलर उनकी ओर फेंक देती है और कहती है कि क्या मुझे संभाल सकते हो, और फिर उसी मफलर को खुद पर लपेट कर ट्रेन के दरवाजे से अपनी दोनों बाहें फैलाकर हवा को फील करने लगती है। ऐसा लग रहा था मानो दुनिया जहान की कोई फिक्र ही नहीं, बस वो सिर्फ खुद में खोई थी। पेशे से वो एक डॉक्टर थी और जब भी वो अपने हॉस्पिटल जाती थी तो वो राहगीरों को इसी तरीके से ट्रीट किया करती थी। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है हॉस्पिटल में, जहां पर प्रेरणा अपने पेशेंट्स को देखने के लिए आती है, जहां पर एक शिप का कैप्टन भी मौजूद था, मगर उसे कोई बीमारी नहीं थी। बस वो जानबूझकर हॉस्पिटल में एडमिट रहना चाहता था क्योंकि उसके मन में ये बात घर कर चुकी थी कि वो बीमार है। और डॉक्टर से बस यही कहता रहता है कि क्या आपको मेरे यूरिन का कलर पता है, सिंगल मॉल्ट विस्की से ज्यादा डार्क है। तभी एंट्री होती है डॉक्टर सचिन की, जो कि प्रेरणा के चाचा जी होते हैं, और वो उसे समझाते हैं कि तुम्हें बार बार मना करने पर भी तुम यहाँ पर पेशेंट्स को देखने के लिए क्यों आ जाती हो, हम सब डॉक्टर्स हैं ना यहाँ पर, तुम्हारी तबीयत ज्यादा ठीक नहीं है, घर पर लेटी रहो, आराम से रेस्ट करो, अपनी लाइफ के मजे लो। बट रिप्लाई में प्रेरणा कहती है कि मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, बुखार कम हो चुका है और जैसी रिपोर्ट्स आ जाएंगी तो वो तो मैं आपको लाकर दिखा दूंगी। वहीं सीन शिफ्ट होता है आदित्य की मॉम पर, जो कि एक भरतनाट्यम क्लासिकल डांसर होती है और उसके घर में उसका बेस्ट फ्रेंड भी रहता है जो कि एक प्रोफेशनल परफ्यूमर होता है। सूंघ कर हर खुशबू को बता देता है कि इसकी बेस फ्रेग्रेंस क्या है। ये तीनों ही इस वक्त इटली के रोम शहर में रहते हैं। इसी बीच हम आदित्य की एक पर्सनल डायरी को देख पाते हैं जो कि वो डेली मेंटेन किया करता था। उसमें वो अपने दिल की हर बात लिखा करता था। ये डायरी उसके लिए इतनी खास थी कि वो कभी भी किसी को इसे छूने नहीं देता था। जिसके बाद आदित्य उसी ट्रेन के जरिए अपने किसी क्लाइंट से मिलने के लिए जाने वाला था। इसी दरमियान उसकी मुलाकात प्रेरणा से होती है और प्रेरणा का तो ये रोज का ही हो चुका था कि नए मुसाफिरों को अपना शिकार बनाए, और तभी वो अपने गले से अपना दुपट्टा उठाकर आदित्य की ओर फेंक देती है और कहती है कि क्या मुझे संभाल सकते हो। मगर आदित्य भी डबल डेयरिंग, वो उसे उसी ट्रेन के खंभे से लपेट कर उसके सामने ही खड़ा हो जाता है और बस उसकी आंखों में घूरता रहता है। लग रहा था मानो कि वो उसके प्यार में खो चुका है। जहां एक तरफ तो प्रेरणा ठंडी हवा और खुली वादियों का मजा ले रही थी, वहीं दूसरी ओर आदित्य बस सिर्फ उसे ही देखे जा रहा था। अब तक प्रेरणा सिर्फ ये समझ रही थी कि वही एक पागल है, मगर इस बार उसे अपने से भी बड़ा पागल मिल चुका था। और तभी स्टेशन आ जाता है और प्रेरणा वहां से जाने लगती है, मगर आदित्य उसे उसका नाम पूछना चाहता था, इसीलिए वो उसका पीछा करता है और तभी वो एक बच्चों की स्कूल बस में बैठ जाता है। वो उससे उसका नाम पूछने की कोशिश करता है, मगर प्रेरणा जवाब नहीं देती, इसीलिए वो बस के शीशे का इस्तेमाल करता है और भाप से पूछता है कि आपका नाम क्या है, कब मिलोगी। लेकिन प्रेरणा कहती है कि अगर किस्मत में लिखा होगा तो जरूर मिलूंगी। मगर उसे क्या पता था कि वो जिस शख्स के सामने है वो खुद लोगों की किस्मत बताता है। खैर, जिंदगी में ऐसे कई मौके हमारे सामने आ जाते हैं। मुझे comment सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या सचमुच आपके साथ कोई ऐसा इंसिडेंस हुआ है जहां पर किसी शेर को सवा शेर मिल गया हो। जिसके बाद कहानी में एक काफी ब्यूटीफुल सॉन्ग दिखाया जाता है। ये दोनों होते तो एक दूसरे के इर्द गिर्द ही हैं, मगर देख नहीं पाते। जहां एक तरफ प्रेरणा खुशियां बांट रही थी, वहीं दूसरी ओर आदित्य मजबूर लोगों की मदद कर रहा था। दोनों का इंटेंशन सेम ही था, मगर अभी किस्मत को उन्हें मिलाना बाकी था। वहीं कुछ दिनों बाद गुरु परमहंस इटली पहुंचते हैं अपने शिष्य विक्रमादित्य से मिलने के लिए और बताते हैं कि उन्होंने पामिस्ट्री पर एक किताब लिखी है जो कि 99% साइंस पर बेस्ड है और कहते हैं कि इस किताब की शुरुआत मैं तुम्हारे से ही करना चाहता हूं। मगर आदित्य का मानना था कि पामिस्ट्री 100% राइट होती है, क्योंकि आज तक उसने जो भी भविष्यवाणियां करी वो सब कुछ सच हुई थी। 99% का तो सवाल ही नहीं उठता और 100% का मतलब है कि कुछ भी बदला नहीं जा सकता। लेकिन उनका ये कहना था कि इस दुनिया में 1% लोग ऐसे होते हैं जो कि अपनी किस्मत खुद लिखते हैं। That's why palmistry 99% science. वहीं पर वो आदित्य से ये भी कहते हैं कि तुम्हें एक बड़े बिजनेसमैन आनंद राजपूत से मिलना होगा। उसमें काफी ज्यादा एटीट्यूड था और आदित्य उससे मिलना नहीं चाहता था, मगर वो तो सिर्फ अपने गुरुजी के इंस्ट्रक्शन फॉलो कर रहा था। जिसके बाद आनंद आदित्य को अपना हाथ दिखाता है और पूछता है कि मेरा पॉलिटिकल करियर कैसा रहेगा। मगर आदित्य का कहना था कि उसे तो अपने पिता का बिजनेस ही संभालना होगा, आपका फ्यूचर पॉलिटिक्स में नहीं बल्कि बिजनेस में ही है और वैसे भी आने वाले कुछ टाइम में आप आपके पिता का पूरा बिजनेस टेक ओवर करोगे, जिसकी डेट होगी 20 नवंबर। ये सुनकर आनंद राजपूत बौखला जाता है क्योंकि उसे तो पॉलिटिक्स में जाना था और उसने आज तक जो चाहा वो पाया था। इसलिए वो आदित्य को कहता है कि एक बार फिर से चेक करो, मगर आदित्य कहता है कि मैं सिर्फ एक बार ही हाथ देखता हूँ और जो बोल दिया सो बोल दिया, दूसरी बार का कोई चांस नहीं। जन्म से लेकर मृत्यु तक मुझे सारी बातें पता चल जाती है। मगर ये बात आनंद को बुरी लगती है और वो उसे वापस बुलाने के लिए अपने गुंडे उसके पीछे भेज देता है। और यहाँ पर हमें एक काफी फनी चीज सीक्वेंस दिखाया जाता है जहाँ पर आनंद के सभी छोटे मोटे गुंडे वर्ल्ड के सबसे बड़े पामिस्ट के पीछे लगे थे। मगर इसी बीच एक हादसा हो जाता है और आदित्य की एक कार से टक्कर हो जाती है। और सबसे खतरनाक बात तो ये थी कि आदित्य अपने आप को ठीक करवाने के लिए अकेला ही हॉस्पिटल पहुंच जाता है, बिल्कुल खून में लथपथ, और पूछता है कि डॉक्टर कहाँ पर है। इतने में ही उसकी मुलाकात डॉक्टर प्रेरणा से होती है, जो कि उसे देखकर वहां पर हैरान हो जाती है, जबकि आदित्य का कहना था कि हमें किस्मत ने मिलवाया। और अब आदित्य को 2 दिन हॉस्पिटल में ही एडमिट कर लिया जाता है। इसी बीच मूवी में काफी सारे कॉमेडी सीन्स आते हैं जहां पर सारे पेशेंट्स मिलकर डॉक्टर्स की नाक में दम कर देते हैं। वहीं पर एक दिन प्रेरणा आदित्य के पास आती है और उससे पूछती है कि क्या तुम अपने आप को रोमियो समझते हो? तो आदित्य कहता है कि मैं उसकी तरह प्यार नहीं कर सकता क्योंकि मेरे हाथ में लव लाइन नहीं है। I don't like relationship, I just want flirtationship. मगर प्रेरणा ऐसा करने से मना कर देती है और पूछती है कि क्या तुम पामिस्ट हो? अगर सच में इतने बड़े पामिस्ट हो तो कोई मैजिक करके दिखाओ। जिस पर आदित्य उसे अगले दिन 10 बजे कॉफी के लिए इनवाइट करता है। वहीं सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और यहाँ पर प्रेरणा की फ्रेंड्स उसे कहने लगती है कि तुझे तो 10 बजे उसे कॉफी पर मिलना था और तू हमारे साथ यहाँ पर शहर के दूसरी तरफ जा रही है शॉपिंग करने के लिए। तो प्रेरणा कहती है कि ये तो बस उसका टेस्ट है, मैं उसे गलत ठहराना चाहती हूँ। वो अपने आप को बहुत बड़ा पामिस्ट मानता है ना, देखती हूँ कि उसमें कितनी पावर है। शहर से करीब 300 किलोमीटर दूर आ जाने के बाद में जब वो स्टेशन से उतरती है तो भरी बरसात में अपनी आंखों के सामने ठीक 10 बजे विक्रमादित्य को पाती है।
क्योंकि किस्मत ने उनका मिलना तय कर रखा था। और अब जाकर धीरे धीरे प्रेरणा को भी उसकी काबिलियत पर विश्वास होने लगता है, जिसके बाद आदित्य उसे अपनी बाइक पर बिठाकर कहीं दूर ले जाता है और अब धीरे धीरे इन दोनों की ही दूरियां कहीं ना कहीं नजदीकियों में बदलने लगती है। वेल यहाँ पर अगेन एक और ब्यूटीफुल सॉन्ग हम सभी व्यूअर्स को दिखाया जाता है। एक बात तो कहनी पड़ेगी कि इस मूवी का सिनेमेटोग्राफी, विजुअल इफेक्ट्स और वीएफएक्स काबिल तारीफ था, जिसने इस पूरी स्टोरी को एक अलग ही लेवल दे दिया। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है एक ट्रेन में, जहां पर आदित्य और प्रेरणा साथ बैठे होते हैं, मगर ट्रेन में बैठे एक शख्स उसे पहचान जाते हैं और कहते हैं कि आप तो वर्ल्ड के सबसे बड़े पामिस्ट हैं ना, मैं आपको जानता हूँ और आपके चर्चे तो किसने नहीं सुने, क्या प्लीज आप मेरी बेटी का हाथ देखकर उसका भविष्य बता सकते हैं। आदित्य हर बार लोगों को इग्नोर करता था कि वो उन्हें सच ना बताए, क्योंकि हर बार सच कड़वा होता है। किसी में उसे झेलने की ताकत होती है तो किसी में नहीं, और 99% लोगों में वो ताकत पाई नहीं जाती। मगर फिर भी उस पिता के जोर देने पर आदित्य उसकी बेटी का हाथ देखता है। वो चाहती थी एक वर्ल्ड चैंपियन आर्चर बनना, आर्चर यानी कि धनुर्धारी। मगर उसका हाथ देखने के बाद आदित्य उसे कहता है कि तुम्हारा फ्यूचर पढ़ाई में है, पढ़ाई में ध्यान लगाओगी तो ज्यादा काबिल बनोगी। इतने में ही ट्रेन के सभी लोग अपना हाथ दिखाने के लिए पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि प्लीज मेरा भी हाथ देखिए, मेरा भी हाथ देखिए। और इतने सारे हाथों को देखकर आदित्य परेशान हो जाता है, इसलिए वो अगले स्टेशन पर प्रेरणा के साथ ही उतर जाता है। मगर उतरने के बाद उससे कुछ गलत फीलिंग्स आ रही थी। वो अपने दिमाग पर जोर डालता है और तब उसे याद आता है कि जितनी भी लोग उसे हाथ दिखा रहे थे उन सभी के हाथों में लाइफ लाइन नहीं थी। हालांकि यहाँ पर आदित्य ने सिर्फ एक नज़र ही उन लोगों के हाथों को देखा था और वो किसी को उनका फ्यूचर बताना नहीं चाह रहा था, इसलिए इस स्टेशन पर उतर चुका था। मगर इतने में ही उसने इतने सारे लोगों का हाथ देख लिया था और वो ये समझ चुका था कि इस ट्रेन का एक्सीडेंट होने वाला है, इसलिए वो उन लोगों की जान बचाने के लिए उस ट्रेन के पीछे पीछे भागता है। उस ट्रेन को रोकने के लिए जो लोग पेड़ काट रहे थे, आगे रेल की पटरी पर पेड़ भी डाल देता है, मगर तब तक ट्रेन अपना रास्ता बदल चुकी थी। जिसके बाद अगले दिन खबर आती है कि एक ट्रेन दुर्घटना में कई सारे लोग मारे गए। आदित्य की इस भविष्यवाणी को देखकर प्रेरणा काफी शौक में आ जाती है, क्योंकि एक वक्त ऐसा था जब प्रेरणा को उसकी पामिस्ट्री पर विश्वास नहीं था। अगले दिन जब वो हॉस्पिटल पहुंचती है तो उसके चाचा जी उससे पूछते हैं कि क्या तुमने अपनी प्रॉब्लम आदित्य को बताई, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम उससे प्यार करने लगी हो और मैं नहीं चाहता कि तुम उसके प्यार में पड़ो और आगे कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो। ये बात जितनी जल्दी समझ जाओगी उतना ही जल्दी तुम्हारे और आदित्य के लिए सही रहेगा। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है एक बहुत ही ब्यूटीफुल लेक में, जहां पर ये दोनों एक बोट में बैठे होते हैं और प्रेरणा अपना हाथ आदित्य को दिखाती है और बोलती है कि तुम इतने बड़े पामिस्ट हो ना, चलो मेरे बारे में बताओ। आदित्य उसका हाथ अपने हाथों में लेकर उसे बहुत देर तक देखने लगता है और कहता है कि आज तक मैंने इतने हाथ देखे हैं मगर कभी सितारों को हाथों की लकीरों में इस तरीके से सजा हुआ नहीं देखा। और बताता है कि तुम्हारी हाथों की लकीरों में लॉन्ग लाइफ लिखी है, स्ट्रांग हेल्थ है, तुम आगे चलकर लोगों की भलाई करोगी और एट द एज 74 तुम्हें उसके बदले एक नोबेल प्राइज भी मिलेगा। जहाँ एक तरफ तो आदित्य उसके फ्यूचर के बारे में उसे बता रहा होता है, वहीं प्रेरणा के नाक से खून बहने लगता है और वो वहीं पर गिर जाती है। वो उसे उठाकर सीधा हॉस्पिटल लेकर भागता है। सारे के सारे डॉक्टर्स प्रेरणा का ट्रीटमेंट करने में लग जाते हैं। वहीं दूर खड़ा आदित्य बस उसे देख रहा होता है कि क्या प्रेरणा सही तो हो जाएगी ना। उसी वक्त वहां पर उसके चाचा जी पहुंचते हैं तो आदित्य उनसे पूछता है कि क्या प्रेरणा ठीक तो हो जाएगी ना, आखिर उसे हुआ क्या है। तो वो कहते हैं कि क्या प्रेरणा ने तुम्हें नहीं बताया कि उसका ट्यूमर लास्ट स्टेज पर है, उसके पास अब सिर्फ कुछ ही टाइम है। मगर ये सुनकर तो आदित्य के पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि उसने कुछ ही देर पहले ये भविष्यवाणी करी थी कि उसकी लॉन्ग लाइफ है, वेल हेल्थ है और उसे अपनी जिंदगी में भी बहुत कुछ अच्छा करना है। जिसके बाद आदित्य भागता हुआ प्रेरणा के पास पहुंचता है, मगर वो कहती है कि मैं सिर्फ दो महीने की मेहमान हूं आदित्य। उसके अंकल उसे झूठा करार देते हैं और कहते हैं कि आज तक तुमने जो भी भविष्यवाणियां करी वो सारी की सारी गलत थी, तुम्हें तो बस लोगों के इमोशंस के साथ खेलना आता है। मगर आदित्य गुस्से में कहकर निकलता है कि मैं विक्रमादित्य द पामिस्ट, मैंने आज तक जितनी भी भविष्यवाणियां करी उनमें से एक भी गलत नहीं हुई और प्रेरणा के लिए भी जो करी है वो भी सही निकलेगी। और इतना कहने के साथ वो हॉस्पिटल से निकल जाता है और बस ये कहकर जाता है कि प्रेरणा तुम जियोगी। जिसके बाद में सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट डे और यहाँ पर हम उस शिप के कैप्टन को देख पाते हैं जो कि इस वक्त अपने आप को एकदम फिट बताता हुआ उस हॉस्पिटल से जाने की तैयारी करता है। आदित्य उससे पूछता है कि पहले तो आप हॉस्पिटल में ही रहना चाहते थे, लेकिन अब क्या हुआ? जहाँ पर वह कैप्टन उसे बताता है कि प्रेरणा को देखकर मुझे जीने की प्रेरणा मिली और लाइफ का असली मतलब पता चला, इसलिए मेरे दोस्त मैं जा रहा हूँ वापस अपने काम पर। यहाँ प्रेरणा बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में अपनी रिपोर्ट्स को भेजती है और ये पता लगाने की कोशिश करती है कि क्या सचमुच उसके पास सिर्फ दो महीने हैं या फिर आदित्य ने जो भविष्यवाणी करी वो सच है। उसके चाचा उसे कहते हैं कि आदित्य सिर्फ एक फ्रॉड है, तुम उसकी बातों में मत आओ, तुम्हारे पास बहुत कम समय बचा है, मेरे 40 साल का एक्सपीरियंस कहता है और साथ ही तुम्हारी रिपोर्ट्स भी यही कहती है कि अब तुम्हारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, वो सिर्फ तुम्हें एक झूठा दिलासा दे रहा है, इसके अलावा और कुछ नहीं। मगर प्रेरणा को आदित्य पर विश्वास था और वो अपने चाचा जी से कहती है कि उसने आज तक जो भी भविष्यवाणियाँ करी है वो सारी सच हुई है और मुझे उस पर पूरा विश्वास है। अब यहाँ पर उसके चाचा जी आदित्य का घमंड तोड़ने और अपनी भांजी की आंखों से पर्दा हटाने के लिए एक छोटा सा टेस्ट करते हैं। वो अपने हॉस्पिटल जाकर चार मुर्दों के फिंगरप्रिंट्स लेते हैं लेफ्ट और राइट हैंड के, और फिर बुलाते हैं द ग्रेट विक्रमादित्य को और उससे पूछते हैं कि तुम बहुत बड़े पामिस्ट हो ना, लो इन हाथों की लकीरों को देखकर इनका फ्यूचर बताओ। जिन्हें देखकर विक्रमादित्य सिर्फ एक ही नज़र में बता देता है कि ये पांच लोगों के फिंगरप्रिंट्स हैं, जिनमें से आधे लेफ्ट हैंड के हैं और आधे राइट हैंड के। एक की डेथ 23 की एज में हुई, एक की डेथ 67 की एज में हुई, एक दारू पीकर मर गया और एक को घर के कर्जे ने मार दिया और ये पांचवा आपका है। क्या अभी आप जानना चाहते हैं कि आपका मौत का वक्त, जगह और दिन कौन सा होगा? ये सब देखकर तो उनके पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि अब तक उन्हें ये लग रहा था कि विक्रमादित्य सिर्फ लोगों को झूठ बोलता है, उनके इमोशंस के साथ खेलता है। मगर अब उन्हें पूरा विश्वास हो चुका था कि उसने प्रेरणा के बारे में जो बोला वो सच होकर रहेगा। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है आनंद राजपूत पर, जो कि इस वक्त 20 नवंबर के दिन अपने दोस्तों के साथ बैठकर गोल्फ खेल रहा था। उसके दोस्त उसे कहते हैं कि क्या हो गया, तू तो पॉलिटिक्स में जाना चाहता था, आखिर उस पामिस्ट ने तेरे बारे में क्या कहा? तो आनंद राजपूत बताते हैं कि उसने मेरे बारे में सिर्फ झूठ कहा है और साथ ही ये भी कहा है कि आज 20 नवंबर के दिन मैं अपने पिता के बिजनेस को टेक ओवर करूंगा और मैं तो यहाँ पर गोल्फ खेल रहा हूँ, देखता हूँ कि उसकी ये बात सच होती है या नहीं। और तभी वहाँ पर खबर आती है कि उनके पिता का आपातकालीन निधन हो चुका है, यानी कि इनडायरेक्टली अब आज से ही उन्हें अपने पिता की कंपनी संभालनी पड़ेगी। यानी कि विक्रमादित्य की एक और भविष्यवाणी सच हो चुकी थी। वहीं पर अगले दिन प्रेरणा आदित्य से मिलने के लिए उसके घर आती है और बस डिनर लगने ही वाला था तो आदित्य कहता है कि प्लीज तुम दो मिनट यहाँ मेरे रूम में रुको, मैं सारी प्रिपरेशंस करके आता हूँ। इतने में ही प्रेरणा के हाथ उसकी डायरी लग जाती है, जिसमें बहुत सारी प्यारी बातें उसके बारे में लिखी थी कि कब वो उससे मिली, उसने किस तरीके से उसका दिल लुभाया और अब वो उसके लिए क्या क्या करना चाहता है। वो और कुछ पढ़ती इससे पहले ही वहां पर आदित्य पहुंच जाता है और इन सभी के बीच में एक बढ़िया सा फैमिली डिनर होता है। मगर रात को प्रेरणा को घर ड्रॉप करने से पहले ये दोनों एक शांत बगीचे में बैठे थे। वहां पर ठंड ज्यादा थी, इसीलिए आदित्य अपना जैकेट उतार कर प्रेरणा को दे देता है और वो डायरी भी उसी में ही उसके साथ चली जाती है। घर आकर जब प्रेरणा उस डायरी को खोल कर देखती है तो उसे पता चलता है कि आदित्य 26 नवंबर 1976 को सुसाइड करने वाला है। उसकी लाइफ लाइन वहीं तक लिखी है और मेरे साथ बिताया गया यह उसका आखिरी लम्हा था। वहीं अगले सीन में हम गुरु परमहंस को देख पाते हैं, जो कि अपने शिष्य विक्रमादित्य से मिलने के लिए आए थे। लेकिन आदित्य तो घर छोड़कर कहीं जाने वाला था। उसने मन में सोच रखा था कि वो अपनी माँ की जिम्मेदारी अपने बेस्ट फ्रेंड को दे देगा और जो उसकी किस्मत में लिखा है बस उस पर निकल पड़ेगा। लेकिन तभी गुरु परमहंस उससे कहते हैं कि जाते जाते हाथ तो मिला लो। आदित्य जानता था कि हाथ मिलाकर वो उसके नसीब को देखना चाहते हैं। पहले तो वो मना करता है, लेकिन गुरु की आज्ञा को कौन टाल सकता था। और जैसे ही परमहंस उससे हाथ मिलाते हैं और उसकी हाथों की रेखाओं को देखते हैं तो एकदम शॉक हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें भी अब ये पता चल जाता है कि उसकी लाइफ लाइन खत्म हो चुकी है, उसके पास बस कुछ ही दिन बाकी बचे हैं। आज 24 नवंबर था। वेल 24 नवंबर को मेरा बर्थडे भी आता है। इस दिन को खास बनाने के लिए आदित्य प्रेरणा से मिलने के लिए उसके हॉस्पिटल जाता है, मगर वहां पर उसके फ्रेंड्स उसे मिलने से मना कर देते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें जो चाहिए वो हमको बता दो, हम जाकर प्रेरणा को बता देंगे। लेकिन आदित्य कहता है कि उसने कुछ टाइम पहले एक शॉप से एक हेयर क्लिप पसंद करी थी, मगर जब तक मैं उसे खरीद कर देता तब तक कोई और उसे खरीद कर जा चुका था। उसे मैंने काफ़ी कांटेक्ट करने की कोशिश करी, मगर उसने फ़ोन नहीं उठाया।
मैंने उसे टेलीग्राम लिखे, उसने जवाब नहीं दिया। मैं उसके ऑफिस पहुंचा तो पता चला कि वो अफ्रीका शिफ्ट हो गया है। उसके बाद मैं अफ्रीका गया, मगर पता चला कि वो शिकार पर गया है। मैं जंगलों में गया और उसे हीरे चांदी की हेयर क्लिप बना कर दी, तब जाकर उसने मुझे ये क्लिप दी और फाइनली आज मैं उसके लिए ये लेकर आ पाया। ये सारी बातें दूर खड़ी प्रेरणा सुन रही थी कि कोई इतना भी पागल हो सकता है क्या। और वैसे भी प्रेरणा को पता चल चुका था कि अब आदित्य के पास ज़्यादा दिन नहीं बचे, वो सिर्फ आज उससे आखिरी बार मुलाकात करके उसे बाय बोलने के लिए आया है। और आदित्य भी चाहता था कि जाने से बस कुछ टाइम पहले वो एक अच्छा समय प्रेरणा के साथ बिताए, इसलिए वो उसे डांस बॉल में जाने की इच्छा जाहिर करता है, जहां पर प्रेरणा भी उसे मना नहीं करती। और अगेन इस मूवी का एक बहुत ही बेहतरीन और ब्यूटीफुल सॉन्ग हमारे सामने आता है, जहां पर ये नाइस कपल आपस में काफी क्लोज केमिस्ट्री वाला डांस करते हैं। प्रेरणा उसे अपने से दूर नहीं जाने देना चाहती थी, वो उसे रोक लेना चाहती थी अपने पास, इसलिए उस रात इन दोनों के ही बीच में एक इंटीमेट सीन आ जाता है। अगला दिन था 25 नवंबर। इस दिन आदित्य की मॉम का भरतनाट्यम का लंदन में एक बहुत बड़ा कंपटीशन था और आज ही के दिन विक्रम अपनी माँ की जिम्मेदारी अपने बेस्ट फ्रेंड को देना चाहता था। मगर इसी बीच उसकी मुलाकात उस लड़की से होती है जिसके पिता ने ट्रेन में अपनी बेटी का हाथ उससे दिखवाया था। उस ट्रेन एक्सीडेंट के बाद में वो अपना एक हाथ खो चुकी थी। ये देखकर आदित्य को काफ़ी बुरा लगता है, क्योंकि उसी ने ही ये भविष्यवाणी करी थी कि आर्चरी में उसका कोई भविष्य नहीं, उसे सिर्फ पढ़ाई करनी पड़ेगी। जहां पर वो लड़की कहती है कि आपने मेरी किस्मत देखी थी ना कि मैं सिर्फ पढ़ाई करूंगी, क्या वापस मेरी किस्मत देख सकते हैं कि क्या पढ़ाई के अंदर में मैं कितनी अव्वल बनूंगी या फिर फेल हो जाऊंगी। खैर मेरे तो हाथ ही नहीं है, आप क्या देखेंगे। मगर एक बात बताइए कि जिन लोगों के हाथ नहीं होते क्या उन लोगों की किस्मत नहीं होती। ये सुनकर आदित्य को रोना आ जाता है और वो वहां से निकल जाता है, जबकि उस लड़की का कहना था कि वो अब अपनी किस्मत खुद बनाएगी। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है डांसिंग कंपटीशन पर और वहां पर अपनी मॉम का आखिरी परफॉर्मेंस देख लेने के बाद में वो उन्हें एक सैड गुड बाय करता है और ये बताना नहीं चाहता था कि अगला दिन उसका आखिरी दिन होने वाला है। बस ये कहकर चला जाता है कि मुझे कुछ काम से इस शहर से बाहर जाना पड़ रहा है। और अब दिन की शुरुआत हो चुकी थी 26 नवंबर, यानी कि the last day of the great Vikramaditya. Prerna जानती थी कि आज ही उसका आखिरी दिन है, मगर वो मौत उस तक ना आए, वो उस पर से निकल कर चली जाए, इसलिए वो खुद का एक कार एक्सीडेंट करवा लेती है। मगर किस्मत को एक गवारा नहीं था, क्योंकि उसकी ज़िंदगी में लॉन्ग लाइफ और वेल हेल्थ लिखी थी, इसलिए उसे हॉस्पिटलाइज किया जाता है और उसका ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है। मगर लास्ट तक उसके मुंह से सिर्फ आदित्य नाम निकल रहा था। तो उसके चाचा जी विक्रम को कॉल लगाते हैं और बताते हैं कि प्रेरणा तुमसे मिलना चाहती है, वो जिंदगी के उस मोड़ पर है जहां पर वो हिम्मत हार रही है, उसे हिम्मत की जरूरत है और मैं जानता हूं कि तुम ही वो हिम्मत उसे दे सकते हो। जिस पर रोते हुए आदित्य कहता है कि प्रेरणा मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ, बस हिम्मत मत हारना, मैं बस तुम्हारे पास आ रहा हूँ। वो लंदन से हर कोशिश करता है, हर गाड़ी, हर बस, हर ट्रेन, हर फ्लाइट को ढूंढने की कोशिश करता है उस तक जाने की, मगर उस वक्त रोम तक पहुंचने का कोई जरिया नहीं था। अगर बचा था तो सिर्फ एक शिप, जो कि उस वक्त बड़े बड़े कंटेनर्स को लेकर लंदन से रोम की ओर निकल रहा था, मगर उसकी दूरी भी पुल से काफी ज्यादा थी। आदित्य इस बात को जानता था कि आज उसका आखिरी दिन है और कहीं यहाँ से कूद कर पानी में डूब कर उसकी जान न चली जाए। मगर जब वो कूदता है तो उसका हाथ थामने के लिए वही कैप्टन वहां पहुंच जाता है जो कि कभी उसके साथ प्रेरणा के हॉस्पिटल में था। आदित्य को उम्मीद की किरण नजर आती है कि अब वो फाइनली अपने प्यार प्रेरणा से मिल पाएगा, मगर उसी बीच समुद्र में एक जोरदार तूफान आता है और उस तूफान में पूरा शिप उलट पलट हो जाता है। लोगों की जान बचाने के लिए आदित्य उन्हें बार बार बोट के पास भेज रहा था, मगर एक मोमेंट पर खुद ही उन कंटेनर्स के बीच में फंस जाता है। वहीं दूसरी ओर गुरु परमहंस उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना कर रहे थे, क्योंकि आज आदित्य का आखिरी दिन था। एक वक्त तक आदित्य पूरी तरीके से हिम्मत हार चुका था, क्योंकि वो जानता था कि वो प्रेरणा तक नहीं पहुंच पाएगा। मगर तभी उसे अपने गुरु की वो बात याद आती है, पामिस्ट्री 99% साइंस। 1% वो लोग होते हैं जो कि अपनी किस्मत खुद बदलने की ताकत रखते हैं। और उसी बात को याद करते हुए आदित्य मौत के मुंह से बाहर आ जाता है और अपनी किस्मत को अपने हाथों से बदल देता है, जिसके बाद वो रोम पहुंचकर प्रेरणा से मुलाकात करता है। उसे देखकर प्रेरणा काफी खुश होती है, क्योंकि उसे तो ये लग रहा था कि शायद अब तक आदित्य का वजूद ही खत्म हो चुका होगा, मगर वो वापस आया, अपनी किस्मत को बदल कर आया। वहीं इस मूवी के एंड में हमें ये दिखाया जाता है कि वो बच्ची जिसके किस्मत में अब उसके हाथ नहीं थे, वो एक अव्वल दर्जे की आर्चर बन चुकी थी। साथ ही आदित्य की प्रेरणा के साथ शादी हो जाती है और इसी के साथ ये शानदार कहानी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा, और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कुछ कुछ कहानी ऐसी होती है जो एक क्रिएटर तक को हिला कर रख देती है, तो ये कहानी उनमें से एक थी, क्योंकि बोलते वक्त मेरे खुद के लफ्ज थरथरा रहे हैं। एंड I hope कि आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि उन एक परसेंट में से होंगे जो अपनी किस्मत खुद बदल सकते होंगे। अगर ये कहानी पसंद आई तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, क्योंकि इसी तरीके की बेहतरीन वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।